हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब लोग? तो मित्रों, मैं हूं आपका दोस्त प्रकाश, और जैसा कि मैंने वादा किया था, RAS Pre polity का सेक्शन आज अपन स्टार्ट कर रहे हैं। हेडिंग आप देख सकते हैं, Constituent AssemblyPart-01By Prakash Sir, संविधान सभा। अभी संविधान सभा से किस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं प्री में, कैसे कैसे क्वेश्चंस पहले आए हैं, बेसिक से हम स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल polity के बेसिक से। और सबसे पहला जो यहाँ पर कॉन्सेप्ट आता है polity में, वो आता है फ्रेंड्स कि आप जो polity पढ़ रहे हैं, आखिर वह polity किसके इर्द गिर्द घूमती है। तो उसमें हमें दो चीज़ें कवर करनी है। पहला, हमें ये पता होना चाहिए कि आखिरकार जो polity जिसकी, अ, polity जिसकी बात करती है, वो एक वर्ड आता है राज्य। राज्य बोले तो स्टेट। अब स्टेट क्या होता है पहले हमें ये समझना पड़ेगा। एंड जब स्टेट समझ में आ जाएगा तो दूसरा पॉइंट हमें ये समझना पड़ेगा फ्रेंड्स कि आखिर संविधान क्या होता है। What do you mean by constitution, संविधान। तो कॉन्स्टिट्यूशन हमें समझना है और हमें समझना है राज्य। इन दोनों को समझने के बाद में फिर हम हमारे सिलेबस को कवर करेंगे। अगर आपने प्री के सिलेबस को देखा है मित्रों, तो पहला ही पहला जो पॉइंट है, देखो सिलेबस को खोलो और साथ साथ में नोट्स बनाते जाना। बिल्कुल, तो नोट्स बनाते जाना, पहला ही पहला पॉइंट यही है मित्रों, संविधान सभा। तो मैं यहां पर पहुंचने से पहले दो चीजों से आपको अवगत कराऊंगा, और वो दो चीजें कौन सी हैं। पहला पॉइंट है friends state. What do you mean by state या फिर राज्य। देखो, तो सबसे पहले हम समझते हैं मित्रों राज्य की अवधारणा या the concept of a state, राज्य की अवधारणा। तो अभी आप में से कई लोग, अ, कहेंगे सर राज्य का मतलब तो सिंपल है, राज्य का मतलब राजस्थान, यूपी, एमपी। नहीं, राज्य का मतलब यूपी, एमपी, हरियाणा से नहीं है। तो फिर राज्य का मतलब क्या है? देखिए, जब भी हम किसी लैंड को या भूभाग को राज्य कहते हैं तो उसमें चार चीजें इंक्लूड होती है। तो मैं यहां पर एक वर्ड इंडिकेट करता हूं राज्य या फिर स्टेट, और इससे जुड़ी हुई चार बातें मैंने पहले भी कई बार आपको बताई हैं उत्कर्ष में, अनअकैडमी पर। इसका कोड वर्ड अपन ने डिस्कस किया था, बोलो भाई मेरे साथ, कम ऑन। इसका कोड वर्ड होता है फ्रेंड्स ए जी, पी और एस। किसी भी भूभाग को आप स्टेट या राज्य तभी बोलेंगे जब उसके पास में ये चार चीजें हो। A G P S, A G P S, global positioning system, आगे ए लगा दो। तो ए जी पी एस का मतलब क्या है? सुनो, नोट्स बनाते जाना साथ में, क्योंकि प्री और मेंस का आपका सिलेबस 80% अप्रोक्स सेम है, तो फालतू डबल मेहनत करना मत, यही नोट्स आगे आपके काम आ जाएंगे। ए का मतलब है मित्रों यहां पर एरिया, एरिया या जिसको अपन कहते हैं क्षेत्रफल या एक भूभाग, क्षेत्र कह दो या फिर भूभाग कह दो। जी का मतलब है यहां पर गवर्नमेंट, गवर्नमेंट कह दो या फिर मित्रों सरकार कह दो। पी का मतलब है मित्रों आपका पॉपुलेशन, पॉपुलेशन कह दो या फिर जनसंख्या कह दो। अरे आया रे, मजा आया क्या? हाँ, गाना सुनाओ ना, फिर सुनाएंगे गाना भी। तीन चीजें हैं, ए जी पी एस, पी मतलब पॉपुलेशन या जनसंख्या, और एस का मतलब है मित्रों सॉवरेनिटी, सॉवरेनिटी या मैं कह सकता हूं संप्रभुता, संप्रभुता। तो पहली बात तो ये समझनी है आपको, पूरी polity, मकान बनाते हैं, नींव डालते हैं ना, नींव कितने फीट की होती है? पहले तीन फीट की, फिर दो फीट की, फिर एक फीट की। तो पूरी polity आखिर टिकी हुई किस पर है? पूरी polity टिकी हुई है सिर्फ इस एक वर्ड पर, राज्य, स्टेट। अब आप कहोगे सर राज्य, अरे यूपी एमपी नहीं, राज्य का मतलब देश है, लेकिन देश भी कौन सा? वह भूभाग, वह क्षेत्र जिसके पास में ये चार चीजें हो, उसका खुद का एरिया हो, उसमें सरकार होनी चाहिए, वहां पर जनसंख्या होनी चाहिए और वहां पर संप्रभुता होनी चाहिए। अब आप कहोगे सर क्षेत्र, सरकार, पॉपुलेशन, ये तो हमारे समझ में आ गया, संप्रभुता क्या होता है जरा ये भी बता दो। ये तो मेंस का क्वेश्चन है मित्रों, पिछले से पिछली बार मेंस में ट्वेंटी वर्ड्स में पूछा गया है, संप्रभुता को परिभाषित करो, इस पर भी मैं आऊंगा। लेकिन मित्रों सबसे पहले मैं आपसे इन चार बातों के आधार पे पूछूं, क्या भारत एक राज्य है क्या? Hello, come on, India is a state और नॉट? यस एब्सोल्युटली, भारत एक राज्य है। क्या भारत के पास में क्षेत्रफल नहीं है क्या? है ना, तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस स्क्वायर किलोमीटर।
That is the area of India. तो भारत का एरिया है, बिल्कुल। सरकार है क्या? बिल्कुल भारत की सरकार है, भारत सरकार, मोदी गवर्नमेंट जिन्हें आप ही कह रहे हैं। जनसंख्या में तो भाई साहब पूछो ही मत, ताबड़तोड़ प्रहार किया हमने। भगवान की दया से 140 करोड़ तो हम हो गए हैं और हमने ये शपथ ली है, मैं शपथ लेता हूँ कि 2025 तक हम चीन को पछाड़ के दम लेंगे और इसमें आपका सहयोग भी बहुत ज़रूरी है, है ना। तो मित्रों, अभी ये तीनों बातें तो आपके समझ में आ गई। संप्रभुता का क्या मतलब है? संप्रभुता का जो बेसिक मीनिंग है मित्रों, वो है स्वयं की प्रभुता, मतलब स्वयं की सत्ता एक तरह से। तो मैं यहां पर इस टर्म को डिफाइन कर रहा हूं मित्रों, संप्रभुता या सॉवरेनिटी, ध्यान से समझिएगा। देखिए, किसी भी देश का, किसी भी राज्य का वह गुण, जब कोई देश अपनी आंतरिक और बाह्य विदेश नीति, मैं या यूं कह सकता हूं कि जब कोई देश अपने आंतरिक व बाह्य निर्णय, डिसीजंस, अरे मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपके घर में क्या बनेगा ये पड़ोसी डिसाइड करेगा क्या? या आपकी पड़ोसन डिसाइड तो जरूर करेगी, है ना? नहीं, आपके घर में क्या बनेगा आप डिसाइड करोगे। आप किसके यहाँ खाने में जाओगे ये क्या पड़ोसी आके बोलेगा कि आज वहां मत जा, वहां जा रहे? यानी आप अपने इंटरनल और एक्सटर्नल डिसीजंस खुद लेते हो। तो कोई भी देश जब अपने इंटरनल और एक्सटर्नल डिसीजंस खुद लेता हो, किसी पर निर्भरता नहीं हो, तो उसे कहते हैं संप्रभु देश। आंतरिक और बाह्य निर्णय यदि कोई देश स्वयं लेता है, स्वयं लेता है बिना किसी दबाव के या बिना किसी बाहरी नियंत्रण के, बिना किसी दबाव या नियंत्रण के, यानी खुद का राजा खुद होगा। तो इस संप्रभुता को समझना मित्रों, और इस आधार पे आप मुझे बताओ, क्या भारत एक सॉवरेन कंट्री है, संप्रभु है? क्या भारत अपने आंतरिक मामले खुद सॉल्व करता है या दूसरी विदेशी सरकारों से पहले सलाह लेता है? मान लो मोदी जी की कब्जी हो गई या किसी के भी कब्जी हो गई, मोदी जी का नाम नहीं, तो क्या दूसरे नेता पूछने जाएंगे वहां जे बाइडन से कि कौन सी गोली दें, हवा बाण हरडे लें लेंगे? ऐसा नहीं। इंटरनल मामला हो या एक्सटर्नल मामला हो, हम हमारे डिसीजंस खुद करते हैं। अभी इसका एग्जाम्पल मैं बताऊं, देखो जरा। जैसे मित्रों अभी आ, इंदिरा गांधी जी के समय की बातें हैं। तो इंदिरा गांधी जी के समय यहाँ पर एक द्वीप हुआ करता था जिसका नाम था फ्रेंड्स कच्चा तीवू द्वीप। कच्चा बादाम नहीं, कच्चा तीवू द्वीप। तो ये कच्चा तीवू आइलैंड जो था ये इंडिया और श्रीलंका के बीच में विवाद का विषय था, है ना। तो ये वाला जो द्वीप है इंदिरा गांधी जी के समय हमने किसको डोनेट कर दिया? श्रीलंका को दे दिया। लेकिन ये जो स्टेट दिख रहा है तमिलनाडु, यहाँ की सरकार को बड़ी प्रॉब्लम हुई। जय जय ललिता एंड दूसरी डीएम के एडीएम के पार्टियां थी। इंदिरा जी ने सबकी प्रॉब्लम्स को दरकिनार करते हुए डिसीजन पर कायम रहे, यानी इंटरनली कितना भी दबाव आया हो लेकिन अपने डिसीजंस पर कायम रहे, हम इंटरनली मजबूत बने रहे। अतः हम आंतरिक रूप से क्या है जो है वो परफेक्ट है। आंतरिक रूप से आंतरिक ताकतों को जीत सकते हैं, उनकी ना सुनते यानी कि केंद्र सरकार स्ट्रांग है राज्यों की तुलना में। यूं का यूं ये देश जो आपको दिख रहा मित्रों बांग्लादेश, यहाँ पर भी कई प्रकार के आइलैंड्स हैं और यहाँ से एक रिवर जो निकलते मित्रों जिसका नाम है तिस्ता रिवर, है ना। तिस्ता नदी हमारे यहाँ से होती हुई बांग्लादेश में जाती है। तो हाल ही में 2015 में मोदी जी ने तिस्ता जल समझौता किया। अरे किया कि नहीं किया तिस्ता जल समझौता? और उसमें आपको पता है ये हमारे यहाँ है ना वो बुआ जी, दीदी, कौन? ममता बनर्जी। ममता बनर्जी जो है वो बड़ा गुस्सा हुई कि ये ऐसे कैसे कर सकते हैं। तो मोदी जी ने कहा अभी तू नहीं तो कोई और सी, कोई जरूरी नहीं है आपका चलना, हम किसी स्मृति ईरानी जी के साथ चले जाएंगे। यानी ममता जी की नाराजगी के बावजूद हमने क्या किया, तिस्ता जल समझौता किया। तो ये मित्रों इंटरनल सोवरेनिटी का मुद्दा हुआ कि नहीं, यानी आंतरिक ताकतों ने हमें बांधने की कोशिश की, फिर भी हम अपने डिसीजंस पर कायम रहे, यानी हम इंटरनली सॉवरेन हैं। सिमिलरली अगर मैं बात करूं मित्रों, अभी आपको पता है रशिया और यूक्रेन का जो वॉर चल रहा था, रूस यूक्रेन का वॉर चल रहा था, यूएनएससी के अंदर जब वोटिंग हुई और एक प्रपोजल लाया गया रशिया पर बैन करने का, तो हम उसमें भाग ही नहीं लेते हैं, हम एब्सेंट रहे। तो क्या इसके लिए हमें हमें जे बाइडन ने नहीं बोला कि एब्सेंट कैसे रह रहे हो भाई, रशिया के ऊपर तो प्रतिबंध लगाने में आपकी भी सहमति जरूरी है। हमने कहा भी हमारी इच्छा है, हम क्या करें, आपको क्या लेना देना है। इसी प्रकार अभी एक जो प्रस्ताव आया था उस पर हमने वोटिंग किया, यानी हम इंटरनली और एक्सटर्नली किसी भी प्रकार के मामलों में स्वयं डिसीजन लेते हैं और यही हमारी खास बात है। और इसी कारण भारत को आप एक राज्य मान सकते हैं। मानना क्या है, क्योंकि भारत के पास ये चारों चीजें हैं। क्या ये सारे पॉइंट्स क्लियर है क्या? हेलो, बन्ना रे बागा में झूला घालिया, क्यों नहीं गालेंगे भाई बन्ना। यहाँ तक समझ में आ गया क्या? ठोको थम्स अप। मैं थोड़ा पानी पीऊंगा, क्लास थोड़ी धीमी हो, गति से लेता हूँ मैं, लेकिन आप चार गुनी स्पीड करके देखिएगा। जो चीज़ें समझी हैं वो आपके मेंस में भी, मेंस के ओरिएंटेड ही हम पढ़ रहे हैं। अब नाम दिया मैंने RAS Pre, लेकिन चीज़ें मेंस के ओरिएंटेड है पूरी। हम्म, और प्री में तो ये खैर सारी काम आनी ही आनी है। कॉन्सेप्ट को समझेंगे तो polity के बीस क्वेश्चन आप कर पाएंगे। रटने से सवाल होते नहीं, आप देख लीजिए पुराने पेपर उठा के। अभी जो हम ये चीज़ें पढ़ रहे हैं मित्रों, अभी थोड़ा एक दो एग्ज़ाम है मित्रों, अभी ये सबके एग्ज़ाम हो जाएं सी टी फी टी के बाकी लोगों के, फिर अपन डेली लाइव करेंगे रोज रात दस बजे। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो हम पढ़ रहे हैं political science for RS prelims twenty twenty three, और राज्य क्या होता है ये हमने सीखा है। अब थोड़ा सा और मैं एलेबोरेट करूं इसको मित्रों। राज्य के अंदर चार अंग मैंने बता दिए, ए, जी, पी और एस। लेकिन क्या मित्रों, ये राज्य शब्द, ये आपके RAS Pre का क्वेश्चन है, RAS Pre का क्वेश्चन मैं बता रहा हूं प्रीवियस ईयर्स का, कि ये जो राज्य वर्ड है, the first thinker और the first philosopher in this world who use the first time the word state in his particular book. तो मित्रों कौन था वो बोमिया जिसने राज्य शब्द सर्वप्रथम प्रयोग में लिया? पहला वो बोमिया, पहला वो व्यक्ति जिसने सर्वप्रथम राज्य शब्द या स्टेट वर्ड जो है वो काम में लिया। तो वो बोमिया और कोई नहीं था, मैंने पहले भी बताया था, उसका नाम था निकोलो मैकियावेली। बोलो मेरे साथ, निकोलो मैकियावेली। मैकियावेली नाम सुना होगा। तो निकोलो मैकियावेली ने अपनी किताब, नाम बताओ किताब का, चलो इनकी किताब का नाम था द प्रिंस। किताब का नाम क्या था मित्रों? The Prince, the Prince. तो इस बुक के अंदर पंद्रह सौ तेरह में, फिफ्टीन थर्टीन एडी में इन्होंने ये बुक लिखी। हालांकि पब्लिश बाद में हुई थी पंद्रह सौ चौंतीस में। फिफ्टीन थर्टीन में a book the Prince was written by the Machiavelli. And दूसरा क्वेश्चन यहां से ये बना है कि मैकियावेली आखिर था कहाँ का, कहाँ का था रे भाई मैकियावेली? मैकियावेली फ्रेंड्स आपका इटली का था। पुनर्जागरण में, रेनेसेंस में आप पढ़ेंगे, मैकियावेली इटली का एक फिलोसोफर था, एक लेखक था।
उसने ये वर्ड सबसे पहले दिया दुनिया को कि आओ बच्चों तुम्हें बताऊं कुछ झांकी हिंदुस्तान की कि क्या ये लो राज्य शब्द। तो राज्य शब्द यूज करने वाला पहला बंदा दुनिया में था Machiavelli. And the book the Prince was written by Machiavelli in 1513 AD. And country कौन सा था? इटली। लेकिन इसका मतलब क्या, राज्य की जो वास्तविक अवधारणा है, the actual concept of state was implemented in Italy, yes और नो? नो। हालांकि राज्य शब्द सबसे पहले इटली में ही आया है, लेकिन इसका एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन, क्रियान्वयन जिसे अपन कहते हैं, वो इटली में नहीं हुआ है। तो राज्य शब्द का सबसे पहले इंप्लीमेंटेशन कहाँ हुआ, इसी स्लाइड में बता रहा हूं मित्रों। सबसे पहले जो क्रियान्वयन हुआ है राज्य शब्द का, वो हुआ है मित्रों आपका विधिवत रूप से इंग्लैंड में, या मैं कह सकता हूं ब्रिटेन में। ध्यान रखना, ब्रिटेन वह पहली कंट्री है जहां पर स्टेट वर्ड के अकॉर्डिंग सारा सिस्टम बनाया गया, स्टेट वर्ड को एक्चुअल में इंप्लीमेंट किया गया। जबकि ये वर्ड फर्स्ट टाइम आया कहाँ था? ये तो इटली में आया था। तो ध्यान रखना ये दोनों क्वेश्चन अलग अलग हैं। तो ध्यान रखिएगा कि स्टेट वर्ड दिया तो इटली में गया था फर्स्ट टाइम, बट इसका रियल में इंप्लीमेंटेशन कहाँ हुआ था? ब्रिटेन में सरकार की तौर पे। एंड सेकंड थिंग, आगे थोड़ा सा मैं अगर बढ़ूं मित्रों तो सुनिएगा। अब यहां से मेरा क्वेश्चन है आपसे, ध्यान से सुनिएगा क्वेश्चन, देखता हूं कितना समझ में आया। मेरा क्वेश्चन है आपसे, क्या आप number first Hong Kong, King Kong नहीं, Hong Kong, Hong Kong is a state और not? My question number two, Greenland is a state और not? Yes, come on, answers. Question number three, Vatican City is a state or not? Number fourth, Tibetan is a state or not? क्या ये चीजें, इन्हें आप राज्य कह पाओगे क्या? क्या हांगकांग को आप राज्य कहोगे? तो आओ बच्चों इधर चलते हैं, आ जाओ। इसको मैं रफ करता हूं। देखो रे भाई हांगकांग का, फटाफट बताओ हांगकांग, हांगकांग कॉन्ग हांग। तो मित्रों कॉन्सेप्ट्स को समझते जाएं और चीज़ें एकदम मस्त वाली हो जाएगी आपके, ध्यान रखना। polity में बोलेगी आपके शब्दों में। ये यहाँ पर फ्रेंड्स आपका हांगकांग ताइवान वाला एरिया है, मैं दोनों की बात कर रहा हूँ।
हांगकांग किसके अंडर में है? क्या ये अलग से कोई कंट्री है? तो आप कहोगे नहीं सर, हांगकांग एक ऑटोनॉमस स्टेट है या स्वायत्त क्षेत्र है, लेकिन इस पर अल्टीमेटली इनडायरेक्टली कंट्रोल किसका है? चाइना का है। तो क्या हांगकांग एक संप्रभु राज्य हुआ? क्या हांगकांग के पास में संप्रभुता है क्या मित्रों? बताओ बताओ। नहीं है। हांगकांग के पास में और ताइवान के पास में सॉवरेनिटी नहीं है। So Hong Kong and Taiwan are not the states. Greenland कहाँ है? ये बड़ा देखो, दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड। तो क्या ग्रीनलैंड एक स्टेट है? मैं कह रहा हूं नहीं। आप बताओ क्यों नहीं है? क्योंकि मित्रों इस पर एक छोटे छोटा सा देश है यहाँ पर डेनमार्क। डेनमार्क का इस पर कब्जा है मित्रों। इनडायरेक्टली इस पर कब्जा किसका है? डेनमार्क का। तो इसका मतलब ये भी सॉवरेन नहीं हुआ ना, इसकी नीतियां फाइनली कौन डिसाइड करेगा? डेनमार्क। तो Greenland is not a state. And third one Vatican City, यहाँ पर इटली में आपका ऑटोनॉमस स्टेट है, इटली का डायरेक्ट इनडायरेक्ट कंट्रोल है। तो ये जो सारे तिब्बत है, जैसे सपोज तिब्बत में इसकी खुद की लैंड तो है, भूमि तो है, लेकिन इस पर भी कंट्रोल किसका है? चाइना का है। हालांकि तिब्बत की सरकार कहाँ से चलती है? भारत में धर्मशाला है हिमाचल प्रदेश से, लेकिन फिर भी वो सरकार वैलिड नहीं है क्योंकि तिब्बत के पास में खुद की जमीन नहीं है। तो ध्यान से समझ गए होंगे कि पॉलिटिकल में जब भी हम बात करेंगे स्टेट की, तो उसका मतलब होगा ये चार चीजें, जिनके पास में इन चार में से कोई एक भी कम है तो आप उसे स्टेट नहीं बोलोगे। यहां तक समझ में आ गया क्या? अत्ता माजी सटकली, बढ़िया सा बढ़िया भटकली। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। और मित्रों सब कैसे हैं? काफ़ी मेरे पुराने मित्र जो अनअकैडमी पर थे, उत्कर्ष वाले, वो भी ये वीडियो देख रहे होंगे। बहुत मिस करता हूँ आप लोगों को, लेकिन क्या करें, आंखों से आंसू नहीं आते। आप भी मुझे मिस करते हैं क्या मित्रों? कमेंट में बताना मेरे पुराने स्टूडेंट हो जितने भी हैं। क्या माहौल था वो रात दस बजे वाली क्लास और डांस। जल्दी ला रहा हूँ मित्रों, अब खुद का अपना ऐप आ रहा है, अब अपने को डांस करने से कोई नहीं रोक सकता। अभी एक काम तुम लोगों को करना है, देखो वेरी लॉन्ग प्लानिंग है और प्री के समय महामैराथन ठोकेंगे अपन रोज की आठ आठ दस दस घंटे, एम सी क्यूज एंड ये एंड वो, फुल तैयारी। तो थोड़ा सा आपको देखो इनिशियल लेवल पे सपोर्ट करना पड़ेगा भाई। रॉकेट होता है ना, रॉकेट शुरू में अगर ढंग का झटका नहीं लगेगा, थ्रस्ट नहीं आएगा, एक बार जोर का झटका लगेगा तो फिर रॉकेट पार हो जाता है, लेकिन शुरू में थ्रस्ट चाहिए ज़बरदस्त वाला। तो मुझे भी थोड़ा थ्रस्ट और मुझे आप पर ट्रस्ट है और आप मुझे थ्रस्ट देंगे, ऐसी मेरी उम्मीद आपसे है।
तो अब अपन आगे बढ़ते हैं थोड़ा। मैंने पहला पॉइंट आपको समझा दिया। अपनी जर्नी शुरू कहाँ से हुई? शुरू यहाँ से हुई कि हम दो चीज़ें समझेंगे पॉलिटिक्स स्टार्ट करने से पहले। पहला था स्टेट, जो मैंने समझा दिया आपको, राज्य। अभी दूसरा मुझे समझना है कॉन्स्टिट्यूशन या संविधान क्या है, और फिर अपन आगे गाड़ी दौड़ा देंगे। आओ तो मित्रों, बात करते हैं संविधान या फिर कॉन्स्टिट्यूशन की। सिंपल परिभाषा बताओ, चलो ये मेंस में क्वेश्चन आ गया, मान लो constitution define in twenty words, how will you define constitution? परिभाषा लिखो भाई संविधान की। तो कई चीजें हैं। अभी देखिए, संविधान को समझने से पहले थोड़ा सा हमें और अंदर घुसना पड़ेगा। क्या घुसना पड़ेगा? ऐसे कि संविधान एक्चुअली क्या है। संविधान उन नियमों, विभिन्न प्रकार के नियमों और एक टर्म और अपन देख सकते हैं, या सिद्धांतों। संविधान जो है मित्रों, विभिन्न प्रकार के नियमों और सिद्धांतों, यानी इंग्लिश में मैं बोलूं तो सिंपली रूल्स एंड प्रिंसिपल्स। कुछ रूल्स होते हैं और कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं। कुछ नियमों और सिद्धांतों का क्या है मित्रों, सेट है, बोले तो समुच्चय है, समुच्चय है जिसके माध्यम से किसी देश का शासन संचालित किया जाता है। ध्यान से सुन लीजिए, जिसके माध्यम से किसी देश का शासन संचालित किया जाता है। संविधान और the constitution is a set of rules and the principle by which country's government is governed, और द कंट्री का शासन जो है वो चलाया जाता है, उसे ही अपन क्या कहते हैं, संविधान। ये तो लॉलीपॉप डेफिनेशन हुई कि संविधान क्या है, कि संविधान साहब मान लीजिए कोई किताब है, ये ये पढ़ी कहाँ गई, ये पढ़ी, मान लो कोई किताब है कि ये संविधान है, कि इसमें क्या है, कि इसमें कुछ नियम है, कुछ ऐसे सिद्धांत है, जैसे किसी देश के शासन को आप चला सकते हैं, इसी को अपन संविधान कहते हैं। नहीं, that is the rather definition, इससे नंबर नहीं मिलेंगे। तो फिर नंबर कैसे मिलेंगे, वो तो मेंस में बात है। अभी आपको सिंपल ये समझना है कि कुछ जैसे घर में जो बड़ा होता है, जैसे आपके पापा है, मम्मी है, उन्होंने कुछ रूल्स डिसाइड कर रखे हैं, हालांकि आप फॉलो नहीं करते हैं। गर्लफ्रेंड से बात नहीं करनी है, बॉयफ्रेंड से मुंह नहीं लगना है, सुबह जल्दी उठना है और अपन लेट उठते हैं। कुछ रूल्स होते हैं घर में ना, जिस प्रकार पापा मम्मी ने कुछ रूल्स बना रखे हैं या भाई भाभी ने बना रखे हैं, उसी प्रकार देश में भी कुछ रूल्स हैं। उन वो रूल्स कहाँ मिलते हैं, नियम कहाँ मिलते हैं? हमारी एक किताब में। उस किताब का नाम क्या है? संविधान। लेकिन मित्रों, संविधान की एक्चुअल डेफिनेशन ये है जो आपको मेंस में भी लिखनी है और मैं डायग्राम से भी आपको समझा देता हूं। देखो, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ सिंपली, ये है मेरा संविधान। मेंस वालों, ओ आर एस वालों, इस टाइप से आपको क्या करनी, कारीगरी करनी, ये ये सर्किल में ड्रॉ कर देना आप भली। ये संविधान क्या है साहब कि संविधान एक्चुअल में यहाँ तीन तीर ठोक दो, एक, दो और तीन, और यहाँ पर दो बॉक्स बना दो। इस टाइप से डायग्राम बना करके आप बढ़िया से इसको लिख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूं मित्रों विधायिका, अभी इस पर मैं आऊंगा, विधायिका। यहां पर मैं लिख रहा हूं कार्यपालिका, इंग्लिश मीडियम चिंता मत करिए, आपको भी कंटेंट मिलेगा। और यहां पर मैं लिख रहा हूं न्यायपालिका, इंग्लिश मीडियम। इसको कहते हैं इंग्लिश में लेजिस्लेचर, एल लिख दीजिए। इसको कहते हैं एग्जीक्यूटिव, ई एक्स लिख दीजिए। इसको कहते हैं ज्यूडिशरी, जे लिख दीजिए। और यहां मैं लिख रहा हूं मित्रों आपका एक तो आ जाएगी जनता और दूसरा आ जाएगा आपकी सरकार या राज्य। ये जनता है और ये है आपका राज्य या फिर सरकार। अभी इसको ध्यान से समझें, यहां से पूरी डेफिनेशन क्लियर हो जाएगी आपकी। हम्म, ऑल ये संबंध। तो कॉन्स्टिट्यूशन एक्चुअल में है क्या? संविधान उन नियमों या सिद्धांतों का एक समुच्चय है जो शासन के विभिन्न अंगों, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, तीनों दिख रही है, इनकी रेस्पॉन्सिबिलिटीज और इनके अधिकार। बोले थे इनके पास में दो चीजें, कुछ कार्यपालिका के अधिकार हैं और कुछ इनके दायित्व हैं। इन दोनों को क्या करता है साहब? निर्धारित करता है, अच्छे से निर्धारित करता है कि कार्यपालिका क्या कर सकती है और क्या नहीं कर सकती है, न्यायपालिका क्या कर सकती है और क्या नहीं कर सकती है। यानी संविधान वह पुस्तक है या संविधान उन नियमों का समुच्चय है जो ये बताती हैं, बिल्कुल जो ये बताता है या ये बताती हैं कि विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के अधिकार क्या है और दायित्व क्या है, और साथ ही साथ जनता और सरकार के बीच में एक संबंध बनाने का या इन संबंधों को नियमित करती हो, उसी को क्या कहते हैं हम? संविधान कहते हैं। ये डेफिनेशन RAS MAINS के काम की मित्रों। प्री में अभी आपसे कोई परिभाषा नहीं पूछने वाले हैं, लेकिन मैं तो ये कह रहा हूं भाई प्री दोगे क्या फिर मेंस नहीं देना है क्या? है मेंस के बिना आरएस बन जाओगे? पहले प्री निकालो फिर मेंस देंगे। तो मेंस में इस टाइप से डायग्राम के माध्यम से आप समझा सकते हैं। तो अब मैं बात करता हूं थोड़ा सा और आगे कि ये तो समझ में आ गया संविधान क्या है। इसके संविधान एक किताब है जो शासन के चलाने वाले सर कुछ बता रहे थे, कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका, इनके कुछ, इनको कुछ रेस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है और कुछ इनको अधिकार दिए गए। वो क्या होंगे अधिकार, क्या होंगे उत्तरदायित्व, उनको निर्धारित करता है। और साथ ही साथ हम हैं जनता, मोदी जी हैं सरकार, हमारे बीच में कनेक्शन क्या होगा उसको भी बताता है कौन? अरे संविधान। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, यहां से क्वेश्चन दमदार आते हैं मित्रों। मेरा पहला क्वेश्चन है यहां से कि फर्स्ट ऑफ ऑल संविधानवाद की अवधारणा किस देश में आई? द कॉन्सेप्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, संविधानवाद, द कॉन्सेप्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, ये कॉन्सेप्ट सबसे पहले कहां आया? बोलो बोलो, कमेंट बॉक्स में बताओ मुझसे पहले। क्या दम नहीं है क्या? ये अवधारणा सबसे पहले कहां आई थी मित्रों? इंग्लैंड में, ब्रिटेन में। सॉरी मैं इंग्लैंड गलत लिख रहा हूं, एक्चुअल में वर्ड लिखना मुझे ब्रिटेन, ब्रिटेन में, ध्यान रहे। तो संविधानवाद की अवधारणा सबसे पहले ब्रिटेन में निकली। और you know very well कि अगर मैं कहूं आपसे दुनिया का पहला संविधान कौन सा है, आप कहोगे अमेरिका का। नहीं, the first constitution in this world that was the British constitution. Britain का संविधान दुनिया का पहला संविधान माना जाता है। ध्यान से सुनना, पहला संविधान, ब्रिटेन का संविधान दुनिया का पहला संविधान माना जाता है। लेकिन यही क्वेश्चन मैं यूं पूछूं, द फर्स्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, पहला लिखित संविधान कौन सा था? पहला लिखित संविधान, तो आप कहोगे सर अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन। लेकिन इसमें भी झोल है। क्या झोल है? झोल यह है कि ये वर्ड जो आप लिखित लिखित करते हो, लिखित वर्ड ही गलत है। ये वर्ड अपने आप में यहाँ अप्रोप्रिएट नहीं है। तो क्या ब्रिटेन में ऐसा मौखिक चलता है क्या? वहां लिखा हुआ नहीं संविधान है। लिखित की जगह यहाँ वर्ड होना चाहिए था संहिताबद्ध। संहिताबद्ध बोले तो कोडिफाई। तो दुनिया का पहला कोडिफाई का मतलब जैसे अपने यहाँ कैसे हैं, शुरू होते ही प्रस्तावना, उसके बाद में फिर पा, part one, part two, part three, पूरा बाईस भाग अलग अलग दे रखे हैं। तो ऐसे कोडिफाई नहीं है, ध्यान रखना। लिखित है ब्रिटेन का बट कोडिफिकेशन नहीं है। उसमें जैसे जैसे समय के अनुसार चीज़ें आती रही उनको जोड़ते गए, जोड़ते गए, जोड़ते गए। और बात करें यहाँ पर आपको लगभग आज से 800 साल पहले का 1215 का ब्रिटेन में जो मैग्ना कार्टा आया था और 1689 का जो बिल ऑफ राइट्स था। मैग्ना कार्टा का मतलब है वहाँ के राजा महाराजा ने जनता को एक अधिकार पत्र दिया था और इसको कहा जाता है बिल ऑफ राइट्स।
जिसमें अभी जो अपन ने फंडामेंटल राइट्स हैं हमारे सारे यहीं से निकले। तो यहाँ ब्रिटेन के संविधान में 1215 का मैग्ना कार्टा भी है, सोलह का बिल ऑफ राइट्स भी है, और ना जाने कितनी चीज़ें टाइम टू टाइम इसमें अपडेट कर दी गई। तो ध्यान से समझ गए, द फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन ब्रिटेन का, फर्स्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन अमेरिका का, और दूसरा अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन कब लिखा गया था? 1789। इधर शायद आपको दिखेगा नहीं। American constitution was written in 1789, eighty seven sorry 1787। और कौन सा सम्मेलन हुआ था इसके लिए? इसके सम्मेलन का नाम भी याद रखना आपको, फिलाडेल्फिया। बोलो फिलाडेल्फिया, फिलाडेल्फिया कॉन्फ्रेंस या जो कन्वेंशन हुआ था सत्रह सौ सतासी में, इसी फिलाडेल्फिया सम्मेलन से ब्रिटेन अमेरिका का संविधान निकला। दुनिया का सबसे बड़ा संविधान किसका है? ऑब्वियस है, भारत का है। तो इस संविधान से जुड़ी हुई जितनी बातें थी मित्रों वो मैंने सारी बता दी हैं। आई होप अभी मैं छोटे छोटे लेसन्स बना रहा हूँ, क्योंकि polity अपन आराम से पढ़ेंगे, फिर चार चार घंटे की क्लासें भी अपलोड होगी। तो धीरे धीरे, क्या नहीं राबड़ी गरम गरम नहीं खानी, धीरे धीरे खानी। तो इतना समझ में आ गया क्या? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आरएस एग्ज़ाम के रिगार्डिंग कुछ भी आपको पूछना हो, और जल्द ही मैं मॉड्यूल वाइज टेस्ट सीरीज़ ला रहा हूँ। और अभी मित्रों अपना जो यूट्यूब चैनल है ये तो आपके सामने है, RAS ADDA करके अपना टेलीग्राम चैनल है, इस पर आपको आरएस एग्ज़ाम के रिगार्डिंग बहुत सारी बातें आपको देखने को मिलती हैं। तो आपको ये भी करना है, और इसके साथ साथ मैं RAS ADDA ज्वाइन करना है, और अभी मैं कॉम्प्रेहेंसिव मैनर में टेस्ट सीरीज़ ला रहा हूँ, उसको तो ज्वाइन करना ही करना है। सौ टेस्ट की टेस्ट सीरीज है, सौ टेस्ट भाई साहब बाका फट जाएगा आपका। पूरे राजस्थान में हंड्रेड टेस्ट की टेस्ट सीरीज आपको कहीं नहीं मिलेगी, बाइलिंगुअल होगी और सारे क्वेश्चंस फ्रेश हैं, ऐसे नहीं बासी क्वेश्चन इधर उधर से टापा टापी कर दी, एकदम फ्रेश है, दिमाग लगाना पड़ेगा आपको। बिल्कुल शानदार मैंने खुद ने बनाए क्वेश्चंस। मैं हूं Prakash Chavda, BE from MBM engineering college, Coal India selected, UPSC interview faced and three times RS mains experience. हालांकि मेरा RAS MAINS इस, इस बार भी रहा है, पर मित्रों ज़्यादा नंबर नहीं है, मेरी मार्कशीट मैंने अपलोड कर दी है या आजकल मैं कर दूंगा मैं। मेरे और सिलेक्शन के बीच में केवल चार नंबर का फ़र्क रहा है, लेकिन अब क्या करें मित्रों, पॉइंटों से भी रहो, रहना तो रहना ही होता है। बट फाइनली ये है कि मेरा RAS MAINS में सिलेक्शन नहीं हुआ, बट इसका मतलब ये कतई नहीं है कि मेरे स्टूडेंट्स का सिलेक्शन नहीं हुआ है। इस बार भी लगभग 10 से 12 स्टूडेंट्स मेरे मेंस में निकले हैं और उसमें से तकरीबन 90 परसेंट लोग फाइनली सेलेक्ट होंगे। पिछली भर्ती में भी पाँच स्टूडेंट्स अपने बने थे आरएस में प्रॉपर, और अभी मदन लाल जी हेडमास्टर साहब बन गए, उसके बाद में कॉलेज लेक्चरर में नंबर आ गया उनका, अभी आर एस इंटरव्यू उनका। I hope अच्छी उम्मीद करते हैं मदन जी का फाइनलाइज हो जाए। मीणा साहब भी हैं, राहुल जी भी हैं, एक बहन भी है, तो कई लोग हैं जो कर रहे हैं, लेकिन मेरा नहीं हुआ, ये भी एक सत्य था। बट जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। कोई भी क्वारी हो आपकी आर एस एग्जाम के रिगार्डिंग, आप बेझिझक होकर के इस नंबर पर 9950496952 RAS ADDA पर मैं डेली एक क्वेश्चन का आंसर राइटिंग करवा रहा हूँ, एक या दो क्वेश्चन का। डेली 20 क्वेश्चन आपको होमवर्क में दिए जा रहे हैं, एमसीक्यू, केवल और केवल किसके लिए? आरएस के लिए। तो आप जुड़ें और चैनल को देखिए आग की तरफ फैलाओ, थोड़ा हमें भी मोटिवेशन मिले यार। आपको क्या लगता है वीडियो बनाना आसान है? आपको लग रहा होगा यूट्यूब से कमाई होती है, हम कुछ बोल दूंगा मैं भी, कुछ भी कमाई नहीं होती यूट्यूब से बस। तो फिर यूट्यूब पे हम क्यों माखियाँ मार रहे हैं? हम माखियाँ इसलिए मार रहे हैं ताकि फ्यूचर में हमें कुछ अच्छा मिल सके, थोड़ा फेमस हो सके और आपका भी भला हो सके, और हमने 5 साल जो रगड़वाई है उसका फ़ायदा थोड़ा आपको भी मिल सके। सीधी बात है, रगड़वानी पड़ती है आरएस बनने के लिए, बिना रगड़वाए कोई आज बनो कोई काल बनो, वो तड़पना पड़ेगा मित्रों, बिना तड़पन कुछ भी नहीं है। और तड़पेंगे आप और तभी सोना निखरेगा। ओके बाबा, टेक केयर।